एक गाउ में रामू नाम का एक किसान रहता था। उसका भाई श्यामू हर चोटी-चोटी चीज़ों से डर जाता था। एक पार रामू अपने भाई श्यामू के साथ खेट पर जा रहा होता है। रास्ते में एक बगीचा पढ़ा। दोनों थोड़ी देर के लिए उस बगीचे में रुख जाते हैं आराम करने के लिए अचानक श्यामू को बगीचे में कुछ आवाजें सुनाई देती है अरे यह आवाजें कहां से आ रही है जरूर इस बाज में कोई भूठ है क्या भाई दिन में भूत कहां से आएगा तुम भी ना भाई का भूत पालते हो तब ही शामू की नजर एक पेर के उपर पड़ती है उसे लगता है जैसे कोई डरावने सी शकल उस पेर पर बैठा हुआ है और उसे ही घूर घूर के देख रहा है अरे वो देखो फेरते कोई है रामू उपर देखता है अरे नहीं शामू वहाँ तु कुछ भी नहीं है सब तुम्हारा बहन है पर वो भयानक चहरा दरावनी लाल आखें अभी भी शामू को घूर रही होती है फिर शामू डरते डरते रामू को वहां से चलने को बोलता है फिर वो दोनों बाग से निकल के अपने खेतों की तरफ चल देते हैं रामू पक्षियों को भगाने के लिए एक मटके पे आखें और मुँ बना के लकडी का एक पुतला बनाता है और उसे खेत के बीचो बीच खड़ा कर देता है फिर शामू होने पर शामू मैं यहीं खेत की निगरानी करता हूँ तुम घर जाओ और खाला ले आओ ठीक है भाई रामू की कहने पर शामू चल तो देता है घर की ओर पर वो बहुत सेहमा हुआ होता है तब ही रात हो जाती है अचानक डराउनी आवाज आने लगती है रामु को एका एक एक एहसास होता है कि कोई उसके पीछे पीछे आ रहा है किसी के जूते के चलने की आवाज आती है पट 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 जूतों की आहज सुनके श्यामु रुक जाता है और हिम्मत करके पीछे पलटता है पलटे ही उसकी नजर फटी की फटी रह जाती है उसके सामने बड़ी बड़ी दो लाल दरावनी आँखें दिखती है कौल है कौल है वहाँ फिर शामो अपने टोच की रोशने उन आँखों पर डाल के देखने की कोशिश करता है पर ये क्या सिर्फ आँखें और बूट्स शामो को तो मानो सत्मा लग गया हो शामो तेज तेज भागने लगता है अरे कोई बचाओ ये क्या आफ़त है कोई बचाओ मुझे इंटराबनी आँखों से बचाओ बचाओ शामो आगे आगे भागता है और वो आखें और बूट्स शामो का पीछा करते हुए भागते हैं जिलाता हुआ शामो भागते भागते अपने घर में घुच जाता है और अंदर से गेट बंद कर लेता है शामो लंबी लंबी सासे लगता है बाल बाल मच के आज वरना वो आखें तूप जैसे मेरे ही पीछे पड़ गई थी फिर शामो खिड़की से बाहर जांक की देखता है कोई नजर नहीं आता उसे फिर शामो खाना खाने लगता है और रामो के लिए भी खाना बांगता है और फिर खेतों की दरफ निकलने लगता है वहीं दूसरी तरफ अरे ये शामो कहा रह गया अभी तर खाना लेके नहीं आया यहां श्यामू खाना लेके निकल तो आता है पर अभी तक उसके मन में उन्ही लाल आँखों और बूर्ट्स का खौफ होता है डरता हुआ श्यामू खेतों की तरफ बढ़ने लगता है खेतों से कुछी दूली पर उसे नजर आता है कि कोई डरावने शकल का सामने से उसकी तरफ बढ़ रहा है उसके बिखरे बिखरे काले बाल, बड़ा सा मूँ और बड़े बड़े नुकीले दात होते हैं कभी वो डरावने शकल बड़ी होती है तो कभी छोटी ये नजरा देख के शामू की हवा टाइट हो जाती है शामू उल्टे पैर भागने लगता है फिर रामू भागता भागता शामू की आगे की तरफ जाता है शामू भाग की रामू से लिपट जाता है भाई बचालो मुझे वो बड़ी बड़ी आखो वाला नुकीले दातों वाला भूत मुझे खा जाएगा रामू आसपास देखता है पर उसे कोई नजर नहीं आता अरे शामू भाई आखे खुलो देखो कोई नहीं है नहीं भाई वो सिर्फ मुझे ही मारना चाता है इसलिए सिर्फ मुझे ही दिखता है फिर रामू शामू को लेकर घर आ जाता है फिर अगली सुभा शामू उठो भाई खेतों पर जाना है शामू उठता है फिर दोनों भाई खापी के खेतों पर निकलते हैं खेतों पे फसलों में पानी डालने के लिए शामू कोई की तरफ जाता है शामू कोई से पानी निकालने के लिए कोई के अंदर जांकता है चलो एक बाल्टी पानी निकाल लेता हूँ अभी बाकी मजदूर आ जाएंगे तब निकालेंगे बाल्टी खीचते हुए शामू की नजर कुई की गहराई में जाती है वहाँ उसे दिखता है एक डरावना हसता हुआ भूतिया चहरा जो उसे कुई के अंदर बुला रहा होता है कौन है अंदर? शामू जो के अंदर देखने की कोशिश करता है तभी एकदम से वो भूतिया चहरा पानी में से शामू के बेकुल बासा के पूट जाता है शामू उसे देख के हका बका रह जाता है और बाल्टी वहीं छोड़के भाग खड़ा होता है शाम को जब रामू घर आता है तो उसे पता चलता है कि शामू को तेज बुखा रहे और शामू नीन में उसी भूत की बात कर रहा है फिर रामू अपने प्रिये दोस्त काकू के घर जाता है काकू गेट खोलो बहुत जरूरी बात करनी है तुमसे काकू गेट खोल के रामू को अंदर बुलाता है कहो भाई कैसे आना हुआ रामू अपने प्रिये दोस्त काकू को शामू के भै के बारे में बताता है हमें कुछ तो करना पड़ेगा शामू के भै के भूत को भगाने के लिए वरना शामू की तवियत दिन प्रती दिन खराब होती जाएगी फिर काकू रामू की कान में कुछ बोलता है फिर रात होने पर मैं आज कहीं बहार रही जाओ ना वरना वो भूर मुझे कच्चा जबा जाएगा वो डर से चिलाने लगता है मुद्या चेहरा शामू को अपनी तरफ बुला रहा होता है आओ मेरे पास आओ शामू के रेंग्टी खड़े हो जाते हैं वो रामू को बुलाने लगता है रामू भाई कहो बच्चाओ मुझे उस भूत से बच्चाओ वो मुझे बुला रहा है मुझे खा जाएगा आज वो भूत बचाओ रहे शामू कहां देखो कुई नहीं है बाहर ठीक से देखो मुझे बचा लो भाई वो मेरी तरफ ही आ रहा है आज मैं जिन्दा नहीं बचूंगा पिर देख पिर देख को वो भूत या चेहरा शामू के पास आगे खड़ा हो जाता है शामू डर के मारे आखें बंद कर लेता है शामू आखें खोलो देखो कोई नहीं है यहां आज तू मैं बचेगा शामू रामू भाई ये भूत सिर्फ मुझे ही दिखता है ये सिर्फ मुझे ही खाएगा अज मैं जिन्दा नहीं बचूंगा तब ही वो भूत या चेहरा शामू का हात बकड़ता है चोड़ दो मुझे मैं मरना नहीं चाहता अभी तब ही उस भूत या चेहरे के पीछे से काकू निकल आता है काकू की आवास सुनके श्यामू डरते डरते आँखें खोलता है काकू को अपने सामने देखके वो बहुत चक्का रह जाता है काकु भाई तुम भूत कहा गया शामु घबरा के आस पास देखने लगता है कोई भूत नहीं था ये देखो ये मुखोटा है ये शामु ये तुम्हारा भै का भूत है वो हर चगह तुम्हें अपने पास बुलाता है सिर्फ तुम्हें ही दिखाई देता है क्योंकि तुम्हें अपने मन में भूत का डर बिठा लिया है शामु को समझ आ जाता है कि भूत हमारे मन में चुपा एक भै है मैं निश्य करता हूँ कि आज के बाद मैं कभी नहीं डरूँगा और अपने भै के भूत को खुद पे कभी हावी नहीं होने दूना उस रात सिर्फ दरावनी रात ही नहीं बलकि शामु के भै का भूत भी अमेशा के लिए धल जाता